जी सर, क्या नाम है आपका?
राम।
उत्तर प्रदेश में सर पहले उसको लोग जानते थे क्राइम के नाम से, गुंडागर्दी के नाम से, बाहुबलियों के नाम से। अब लेकिन जिस हिसाब से वहाँ पे प्रशासन हो या सरकार हो, जैसे एक्शन ले रही है, एनकाउंटर देखने को मिल रहे हैं, जो जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाई जा रही है, इसको उत्तर प्रदेश के निवासी होने के नाते कैसे देखते
अब तो योगी राज है और बहुत ही शांति है and we are very happy. I listen every day in I mean live in Chicago, not here.
हैं? Okay, आप शिकागो रहते हैं?
राइट. तो I watch you know news and I am so happy with Yogi ji and Modi ji. They are doing the best right now.
शिकागो वही धरती जहाँ स्वामी विवेकानंद जी ने जाकर,
I know I know वो सब मेरे पास है यहाँ इसमें। हाँ, कहाँ?
आप गए उस जगह विजिट किया आपने जहाँ पे, अ, शिकागो में भाषण दिया था स्वामी विवेकानंद।
यहाँ पे Hyde Park, Hyde Park, Hyde Park में है। तो I I have visited several times.
कितने साल से रह रहे हैं आप सर अमेरिका में?
Forty seven years, forty seven.
47 ईयर से। सर, अ, बहुत से लोग मेरे को मिलते हैं जो अमेरिका में बहुत लंबे समय से रह रहे हैं, तो उनसे मेरा एक प्रश्न हमेशा रहता है, क्योंकि जो पार्टीज़ यहाँ पर कहती हैं, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, कि 2014 के बाद कहीं ना कहीं दुनिया भर में एक देखने का नज़रिया भारतीयों के प्रति चेंज हुआ है। आप तो खुद वहाँ रहे हैं, 47 साल से आप बता रहे हैं, आपने क्या महसूस किया?
बहुत कुछ। अब वो हिंदुस्तानियों को सब इज्जत की नज़र से देखते हैं और वो हिंदुस्तानियों की इज्जत की नज़र मोदी जी का कमाल है। अपने जो फॉरेन मिनिस्टर हैं जयशंकर, they are putting everything on the perspective in the whole world. It is changing. They look everybody with respect.
S जयशंकर की भी बहुत चर्चा हो रही है, वो 2019 में ही जो, जबकि उनका नाम
बहुत बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। He is a great man. We are lucky that we have Jaishankar, Modi ji, Shah, and ये हैं तो हिंदुस्तान चल रहा है, बड़ा अच्छा चल रहा है। I am very happy so far, very pleased.
Sir, विपक्ष के एक बड़े नेता हैं जो प्रधानमंत्री, अ, पद देख रहे हैं, Rahul Gandhi, वो बाहर जाकर, अ, बोलते हैं कि आकर के भारत में लोकतंत्र बचाओ, ब्रिटेन के सांसदों को बोलते हैं, कहते हैं कि बाहर की पावर्स आकर के देश में लोकतंत्र खत्म हो रहा है, भारत में मेरे को बोलने नहीं दिया जाता है।
बच्चा है वो, बच मतलब बच्चे की नॉलेज ज़्यादा है बजाय उसके। I think he should not talk like this. This is very bad. They should not talk like this.
24 election के हिसाब से किसको देखना चाह रहे हैं, जो कौन फॉरेन पॉलिसी सही रख पाएगा, कौन आना चाहिए पीएम के लिए?
Modi ji, Modi Shah, Yogi ji, Himanta Biswas, these are our all anchors. They are putting everything in perspective. इतना ज्ञान, इतना बद, सब और सब इज्जत की नज़र से देख रहे हैं, सब बदल रहा है। We are happy that is changing.
अभी रिसेंटली सर टाटा एयर की बहुत बड़ी डील हुई है, उसमें जो बाइडन ने तो धन्यवाद किया कि हमारे 44 स्टेटों में 10 लाख लोगों को रोजगार मिलेगा।
Everybody is happy. They are saying Modi, thank you, thank you, thank you. Germans happy, uh, France happy, Britishers happy because their parts are used in the uh, this new Boeing, no, Boeing is America, but they have bus, you know, Airbus. So it's they are doing very good. We are very happy.
कहाँ के रहने वाले हैं?
महाराष्ट्र के।
महाराष्ट्र के रहने वाले। महाराष्ट्र में कहाँ के?
मेहकर तालुका।
अच्छा सर, महाराष्ट्र की अगर बात की जाए तो क्या आवाज़ है 2024 चुनाव के लिए?
वो तो वो तो Modi जी का है।
Modi जी।
हम्म।
अच्छा, क्यों Modi जी क्यों, कारण क्या है?
ये अपने हिंदू राष्ट्र से।
हिंदू राष्ट्र चाहिए।
हम्म।
अच्छा, लेकिन एक और यहाँ पर मैं चीज़ जानना चाह रहा हूँ, महाराष्ट्र की बहुत बड़ी रीजनल पार्टी है शिवसेना, जो दो अभी टुकड़ों में बंट चुकी है। क्लेम दोनों अपना अपना कर रहे हैं, एक वहाँ के नागरिक होने के नाते आप कैसे देख रहे हैं जो चुनाव आयोग ने फैसला किया, बहुमत के आधार पर एकनाथ शिंदे को शिवसेना का सिंबल और नाम दिया गया?
एकनाथ शिंदे को ऐसा वो अपना वो अपना बहुमत आमदार है ना, एम एल ए, उनके साथ में है, उनको बहुत बहुत ज़्यादा है,
जी, उनको समर्थन ज़्यादा है जनता का।
समर्थन ज़्यादा है महाराष्ट्र में।
उद्धव ठाकरे के लिए क्या कहेंगे?
उद्धव ठाकरे के तो अपन उस उनके पास अ, पक्ष भी क्या प्रमुख नहीं है, ध- धनुष्यबाण चिन्ह नहीं, वो पार्टी नहीं उसके पास।
आपका क्या नाम है सर?
मनोज वैद्य, सिंदखेड राजा।
अच्छा, कौन बनना चाहिए पीएम?
PM Modi ji.
Rahul Gandhi ने भारत जोड़ो यात्रा निकाली थी महाराष्ट्र से भी, आदित्य ठाकरे भी गए थे,
न नहीं पण Modi जी की बात ऐसी है कि कैसी है कि बहुत अच्छा काम कर रहे हो आणि सब ठीक है उनका, उनके इसमें सब लोगों का भी अच्छा है, ऐसे कि ऐसे होना चाहिए।
इसीलिए वो आने चाहिए। भारत योग, क्या नाम है आपका?
मिस्टर शिव प्रसाद मिश्रा।
कहाँ के रहने वाले हैं?
हम रीवा एमपी से हैं।
मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं आप। यहाँ पर जो योग योगा दो दिन का चल रहा था उसके लिए आए थे।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। योग महोत्सव का जो कार्यक्रम था मिनिस्ट्री ऑफ आयुष और एम डी एन वाई के द्वारा, हम उसी में अखिल भारतीय योग शिक्षक महासंघ के बैनर तले आए थे शामिल होने के लिए।
योग को पहले ज़्यादा महत्व दिया नहीं जाता था, आज पूरी दुनिया जो है इंटरनेशनल योगा डे मना रही है 21 जून को।
नहीं, ऐसा नहीं है, महत्व तो हर चीज़ का होता है, जब उस चीज़ को हम जानते हैं तो हम उसको फिर सही समय आने पर महत्व तो पहले भी वही था और आज भी वही है।
सही समय आने पर
और
नहीं, दुनिया में नहीं मिलता, भारत में तो बिल्कुल था।
जी, नहीं भारत में था और आज भी है और भारत के द्वारा ही दुनिया में गया है।
बिल्कुल दुनिया को गया है जी,
तो निश्चित रूप से और उसको सब लोग एक्सेप्ट भी कर रहे हैं। यूएनओ के द्वारा हमारा जो विश्व अ, स्वास्थ्य संगठन है उसको भी मान्यता दी है और योग हर किसी के लिए बेनिफिशियल है ही।
बिल्कुल बिल्कुल, योग हर किसी के स्वास्थ्य के लिए अच्छा है। दूसरी तरफ अगर बात की जाए, मध्य प्रदेश की चर्चा में इसीलिए है क्योंकि विधानसभा चुनाव आने वाला है वहाँ पर, और BJP और कांग्रेस की मेन लड़ाई रहती है। आप क्या देखना चाह रहे हैं, कौन आना चाहिए अब वहाँ पर?
नहीं, हम देखें इसमें तो कुछ नहीं कहना चाहेंगे Politics में, लेकिन योग को ये है कि हर कोई इसको एक्सेप्ट कर रहा है, चाहे कोई भी पार्टी हो, उसको हर कोई प्रमोट कर रहा है और करना भी चाहिए। और कोई भी गवर्नमेंट आएगी तो निश्चित रूप से उसको आगे ही प्रमोट करेगी।
अच्छा, अगले साल प्रधानमंत्री कौन बनना चाहिए?
<laughs> ऑब्वियसली Modi जी बनना चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि उनका जो देश में और पूरे विश्व में जो एक विश्व पटल में छवि बनी है वो अद्वितीय है और सराहनीय है। वो युग पुरुष है हमारे दृष्टि में और आना चाहिए।
इसलिए वो आने चाहिए। और बाकी जो विपक्षी नेता तैयारी कर रहे हैं बहुत सारे हैं, Mamata Banerjee है, केजरीवाल है, केसीआर हैं, Rahul Gandhi हैं।
हाँ।
नहीं सर देखिए ऐसा नहीं है, हमारा ज़्यादा इसमें राजनीतिक उसमें कुछ कहना नहीं है, बस इतना ही है कि मोदी जी अगर आपने पूछा है तो आना चाहिए ऑब्वियसली। Thank you.
ठीक है, कुछ युवा साथी भी हैं, उनसे बात करें। क्या नाम है आपका?
पीयूष शर्मा।
कहाँ के रहने वाले हो पीयूष?
मैं UP बरेली।
UP बरेली के रहने वाले हो। बरेली में अभी जो है बरेली चर्चाओं में है, पता है आपको?
हाँ है, चल रहा है।
वो अतीक अहमद के भाई वहीं की जेल में बंद हैं, जो पूरा इस समय उत्तर प्रदेश में बाहुबलियों पर शिकंजा कसा जा रहा है। कैसे देखते हैं इसको?
इसको गलत नज़रिए से देखते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा कड़ी सज़ा मिलना चाहिए कि दूसरा भी ऐसा ना कर पाए।
यानी कि एक्शन सही है, बाहुबली गलत है।
बाहुबली गलत है।
तो पहले तो उत्तर प्रदेश को देखा जाता था कि गुंडागर्दी और क्राइम और ये सब।
तो ये तो पहले देखा जाता ना, अब तो मोदी सरकार, अब धीरे धीरे सारा करप्शन हट रहा है। अब आप देखिएगा सारा कुछ चला जाएगा, जितना भी करप्शन रह गया इंडिया में। अब उत्तर प्रदेश एक अच्छी नियुक्ति की तरह से जाना जाएगा और अच्छे एक नज़रिया उसका बहुत अच्छे से। अब उत्तर प्रदेश कोई भी सोचता है कि उत्तर प्रदेश तो अच्छा लगता है, अभी उत्तर प्रदेश है। पहले के लिए तो गुंडा कट्टा चलता था, लेकिन अब नहीं चलता, अब तो देसी है।
ठीक है जी, आपका क्या नाम है सर?
नीतीश दुबे।
कहाँ के रहने वाले हैं?
बनारस के रहने वाले हैं।
आप भी बनारस के रहने वाले हैं।
हाँ हाँ, प्रॉपर बनारस के।
अच्छा, यहाँ पर काशी विश्वनाथ कॉरिडोर बनने के बाद कुछ बदलाव हुआ है वहाँ पे?
बहुत कुछ चेंजेस हुए हैं। बहुत बदलाव हुआ है।
जैसे क्या टूरिज्म में कुछ इजाफा हुआ?
हाँ, टूरिज्म में का, काफ़ी फ़र्क आया। अभी तो सिचुएशन ये है कि बनारस में होटल्स वगैरह खाली नहीं रहती हैं। बिजनेस काफ़ी बढ़ा है बनारस का। ट्रांसपोर्टेशन काफ़ी अच्छा हुआ है। अगल बगल से जितने कनेक्टिंग रोड हैं वो मैक्सिमम बन चुके हैं, बहुत सारे बन भी रहे हैं।
जो क्रूज बनाया गया उसमें तो सारी बुकिंग इंटरनेशनल बुकिंग आ रही है सारी,
वो बेसिकली बनारस वालों के लिए बना ही नहीं है, वो बाहरी लोगों के लिए बना ही है। तो बनारस के लोग भी जितने उतने पे कर पाएंगे वही लोग उसका एंजॉयमेंट।
लेकिन उससे कहीं ना कहीं यह है कि राजस्व बढ़ रहा है।
हाँ बिल्कुल बढ़ रहा है, इनकम बढ़ रहा है ना।
अच्छा, और इस बार दोबारा आम आदमी पार्टी चुनौती दे रही है कि केजरीवाल आएंगे, अब मोदी की टक्कर में वही हैं, बनारस आ सकते हैं दोबारा चुनाव लड़ने।
तो कोई मतलब नहीं है, आना चाहिए उनको, लेकिन कोई मतलब नहीं। एक बार तो आए थे, क्या हुआ लोगों ने देखा ही।
इस बार तो कह रहे हैं लोकप्रियता बढ़ गई हमारी, आम आदमी पार्टी पूरा इस बार जो है सरकार बना देगी।
नहीं नहीं, कुछ कुछ नहीं, कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। बनारस वाले फिर दिखाएंगे इस बार आएंगे तो क्या होने वाला है।
congress party,
कांग्रेस का तो कोई कोई वहाँ पे नाम ही नहीं है। कोई मतलब ही नहीं।
समाजवादी,
समाजवादी है, थोड़ा बहुत है अगल बगल सराउंड में, बट बनारस में तो कुछ नहीं है। बनारस में सिर्फ मोदी मोदी है और सिर्फ मोदी जी, मोदी जी।
बनारस में सिर्फ।
वो जितनी बार चुनाव लड़ेंगे उतनी बार जीतेंगे वहाँ से।
सर क्या नाम है आपका?
राजेंद्र कुमार, भोपाल।
कहाँ के रहने वाले हैं? भोपाल, मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं।
हाँ।
सर, मध्य प्रदेश में आज जो है वहाँ पर आम आदमी पार्टी के अरविंद केजरीवाल पहुँचे हैं, भगवंत मान पहुँचे हैं, क्योंकि सब जानते हैं लोग वहाँ का विधानसभा चुनाव आ रहा है। आ, कैसे देखते हैं सर यहाँ पर आम आदमी पार्टी पहले राजस्थान गई, अब मध्य प्रदेश आकर चुनाव लड़ना चाहती है?
है तो ठीक है वैसे आना चाहिए वैसे उस हिसाब से क्योंकि इन दो पार्टियां दो ही चलती हैं BJP और कांग्रेस तो कांग्रेस ख़त्म हो चुकी है BJP ज़्यादा अत्याचार कर रही है अपनी मनमानी चलाती है बिल्कुल हर चीज़ में।
अच्छा, इसी बीच ये भी खबर सामने आ रही थी कि इस बार हो सकता है शिवराज की जगह, शिवराज जी की जगह ज्योतिरादित्य सिंधिया को जो है वो इस बार सीएम कैंडिडेट के नाम से उतारा जा सकता है। मध्य
कि पब्लिक नहीं चाहती है, क्योंकि इधर से उधर जो हुए हैं वो बदल के आए हैं, तो इस पर विश्वास नहीं करते कि ये कब कहाँ पलट सकते हैं। जी
चौबीस का क्या लग रहा है सर लोकसभा चुनाव में?
इसका तो आना तो है, पब्लिक तो पागल रहती है, BJP BJP करती है, BJP के नाम से कोई भी खड़ा होता दे देती है, लेकिन ये चीज़ है और कुछ नहीं है। बाकी केजरीवाल को आने से एक फ़ायदा है कि एक आम आदमी को एक फ़ायदा मिलता है, एक मीडियम क्लास को फ़ायदा मिलता है, भले वो लाइट माफ़ करता है, पानी माफ़ करता है, कुछ भी। मीडियम आदमी जो राजनीति से संबंध नहीं रखता उसको तो फ़ायदा ही है ना।
लेकिन यहाँ भी बहुत ज़्यादा बिल आ रहे हैं लोगों को एक एक डेढ़ डेढ़।
वो बात अलग है कि अगर आ रहे हैं मुझे तो नहीं मालूम है, लेकिन जिस हिसाब से उसकी चर्चा सुनी थी आज, जैसे अगर मान लो पंजाब की बात करें, पंजाब में आया हुआ मान, तो मान कुछ तो फ़ायदा कर रहा है, इंडस्ट्री डलवा रहा है, पब्लिक को रोजगार दे रहा है।
इंडस्ट्रीज वहाँ से पचास से ज़्यादा इंडस्ट्री शिफ्ट हो गई उत्तर प्रदेश चली गई हैं। वो जो इस समय वहाँ पर क्राइम रेट एकदम से बढ़ गया और जो कानून व्यवस्था चरमराई।
लेकिन जिस हिसाब से नियम बना रहा था वो मतलब, तो उस हिसाब से तो ठीक था, मतलब एक आम आदमी को तो रोजगार मिलने के चांस थे ना मतलब।